Hello दोस्तों, Physics Wonderland यूट्यूब चैनल पर आपका फिर से स्वागत है। आज का हमारा लेक्चर रहेगा Dielectric in a capacitor, यानी कि Dielectric के बारे में हम पढ़ेंगे और कैपेसिटर के लिए उसका यूज क्या है, क्या उसका इम्पोर्टेंस है। ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं आज का लेक्चर जिसमें Dielectric in a capacitor है। ठीक है, तो स्टार्ट करें। Dielectric, dielectric in a capacitor. तो जैसे लास्ट लेक्चर था उसमें Dielectric के बारे में बताया था कि Polar और Non Polar Dielectric क्या होते हैं, क्या उसका इम्पोर्टेंस होता है उसके बारे में। ठीक है, तो मान लो कि एक कैपेसिटर है, इस टाइप से कैपेसिटर है। ठीक है, ये प्लेट ले ली हमने, एक Parallel plate capacitor हम यहाँ पर मान रहे हैं। बिल्कुल सिंपल तरीके से हमने इसको समझना है। मान लो इसके ऊपर प्लस क्यू चार्ज है, इसके ऊपर माइनस क्यू चार्ज है, यानी कि यहाँ पर कैसा चार्ज है, प्लस चार्ज, और यहाँ कैसा है, माइनस चार्ज होगा। ठीक है, इनके बीच, प्लेटों के बीच की जो डिस्टेंस है वो स्मॉल डी है। इनके बीच में, यहाँ प्लेटों के बीच में हम मान ले क्या है, वैक्यूम या फिर एयर। क्या है, वैक्यूम या एयर। तो क्या होने वाला है, क्या इसकी कमी हम कहें, क्या होने वाला है? तो देखिए दो प्लेटें हैं एक दूसरे के पास रखी हुई हैं, इसके ऊपर पॉजिटिव चार्ज है, इसके ऊपर नेगेटिव चार्ज है, इनके बीच में एयर या वैक्यूम है। क्या है, एयर या वैक्यूम। तो क्या होगा, ये जो पॉजिटिव चार्ज है वो इसके ऊपर फोर्स करेगा, यानी कि इसको अपनी ओर अटैक करेगा। पॉजिटिव चार्ज है वो नेगेटिव को अटैक करता है। हमें पता है कि लाइक चार्ज होते हैं वो एक दूसरे को क्या करते हैं, रिपल और अनलाइक चार्ज अटैक करते हैं। तो ये इसको अटैक करेगा और नेगेटिव वाला इसको अटैक करेगा। ठीक है, तो यानी कि दोनों ऐसे चिपक जाएंगे, और चिपक जाएंगी तो ये जो चार्ज है वो न्यूट्रलाइज हो जाएगा। क्या हो जाएगा, न्यूट्रल हो जाएगा। ठीक है, तो उस केस में क्या होगा, कैपेसिटर है उसका यूजलेस खत्म हो गया। मीन्स इनके अंदर यदि वैक्यूम और एयर हो तो ये एक दूसरे को अट्रैक्ट कर लेंगे। तो इसके लिए क्या करें, या तो इनको पकड़ के रखें हम जिससे इसी डिस्टेंस के ऊपर रहें, ठीक है, या इनको नट बोल्ट की सहायता से हम टाइट करके बांध करके रख दें। ठीक है, तो ऐसा पॉसिबल नहीं हो पाए। तो इसके लिए इसी जो ये हम बता रहे हैं इसी को मॉडिफाई करने के लिए, या हम कहें कि इसका यूज करने के लिए क्या आया था, Dielectric.
क्या है? Dielectric, ठीक है। कि मान लो इनके बीच में क्या है, अब इनके बीच में फोर्स लग रहा है, उस फोर्स की वैल्यू हमें पता हो, पीछे लेक्चर में हमने पढ़ी थी, क्या होती है, Q square upon two epsilon naught A, ठीक है। मान लो इनका एरिया कितना है, ए है, चार्ज इस पे प्लस क्यू, इस पे माइनस क्यू, तो ये इसको अट्रैक्ट करेगी अपनी ओर इस फोर्स से, और ये इसको अट्रैक्ट करेगी, तो एक दूसरे के क्या हो जाएंगे, टच हो जाएंगे, पास में आ जाएंगे, तो न्यूट्रलाइज हो जाएंगे फिर, ठीक है। तो एनर्जी नहीं मिलेगी, जो हमें यूज करना है वो नहीं मिल पाएगा। तो इसके लिए क्या किया गया, इसके लिए आया Dielectric, कि इन प्लेटों के बीच में Dielectric रख दें। एक्चुअल में जो कैपेसिटर बनाया जाता है जिसमें Dielectric की हम बात करते हैं, वो ऐसी शेप होती है, मान लो कि ये एक Dielectric है, ये क्या हो गया, Dielectric मटेरियल हो गया, ठीक है। अब Dielectric मटेरियल इधर और इधर, ये स्लैब हो गई Dielectric की, जो लास्ट लेक्चर में भी हमने पढ़ा था, तो ये स्लैब हो गई Dielectric की। तो इसको क्या किया जाता है, कोटिंग कर दी जाती है, कंडक्टर के द्वारा कोटिंग कर दी जाती है। तो ये जो साइड हो गई, ये भी कंडक्टर और इधर भी कोटिंग कर दी कंडक्टर की, ठीक है। अब इनको चार्ज करते हैं, ठीक है, क्या करते हैं, चार्ज। एक्चुअल में ऐसा वैक्यूम वगैरह नहीं होता है, कंडक्टिंग जो आपका Dielectric होता है उसके इस साइड के ऊपर कोटिंग कर दी जाती है कंडक्टर की, और इधर भी क्या कर दी जाती है, कोटिंग कर दी जाती है। फिर हम चार्ज करते हैं, तो ये जो बाहर वाला हिस्सा ये दोनों साइड का, ये कंडक्ट उसकी कैपेसिटर की तरह क्या करेगा, वर्क करने लगता है, ठीक है। तो एक्चुअल में नॉर्मली ऐसा नहीं है, इसको समझने के लिए हम ऐसा बनाते हैं कि इनके बीच में वैक्यूम ये वगैरह है, ऐसा नहीं होता है, ठीक है। एक्चुअल में क्या है कि यहाँ पर Dielectric स्लैब लेते हैं, उधर इस वाले हिस्से पे, इस सरफेस पे कोटिंग कर दी जाती है, ठीक है, कंडक्टर की। इधर भी क्या कर दी जाती है, कोटिंग कर दी जाती है, ठीक है, जो पैरेलल प्लेट की तरह बिहेव करने लग जाता है फिर, ठीक है। तो अब हम Dielectric की बात करें, उसको यहाँ पर नॉर्मली बनाएं तो कैसा हमें देखने को मिलेगा, कुछ ऐसा हमें देखने को मिलेगा कि ये मान लो एक स्लैब है Dielectric की, किसकी है, स्लैब है Dielectric, ठीक है, और ये वो कोटिंग कर दी, थोड़ा सा गैप इसलिए दे रखा है ताकि समझ में आ जाए, बाकी ऐसा नहीं है, बिल्कुल यहीं पर टच होता हुआ होगा, ठीक है, लेकिन इसको समझने के लिए हम बना रहे हैं। तो ये, तो हम इसको चार्ज करते हैं तो यहाँ पर मान लो पॉजिटिव चार्ज आ गया, क्या आ गया, पॉजिटिव चार्ज आ गया, ठीक है, और यहाँ नेगेटिव आ गया, और इसके बीच में क्या है, Dielectric ये स्लैब है, ठीक है। अब क्या होता है Dielectric में, जैसे हमने पढ़ा कि ये Dielectric हो गया, ये एक मटेरियल है, Dielectric मटेरियल है, और जैसे ही Dielectric मटेरियल को याद हो लास्ट लेक्चर में हमने पढ़ा, जब एक्सटर्नल इलेक्ट्रिक फील्ड में हम रखते हैं तो इस Dielectric जो मटेरियल है, जो स्लैब है, उसमें चार्ज इंड्यूस्ड हो जाता है। क्या हो जाता है, चार्ज इंड्यूस्ड हो जाता है। तो यहाँ पर ये जो हमने अप्लाई कर रखी है ये वाली, ये क्या है, एक्सटर्नल इलेक्ट्रिक फील्ड हो गई। क्या हो गई, एक्सटर्नल इलेक्ट्रिक फील्ड हो गई, ठीक है।
तो यहाँ पर क्या होगा, यहाँ तो नेगेटिव चार्ज हो जाएगा, यहाँ तो क्या आ जाएगा, नेगेटिव चार्ज आ जाएगा, और यहाँ क्या आ जाता है, पॉजिटिव चार्ज आ जाता है। इस टाइप से क्या आ जाता है, पॉजिटिव चार्ज। ठीक है, ये एक्सटर्नल फील्ड लगा दिया। अब देखिए मान लो ये जो प्लेटें हैं इसकी जो डेंसिटी है वो प्लस सिग्मा है और इसकी कितनी है, माइनस सिग्मा होगा। अब देखिए एक्सटर्नल इलेक्ट्रिक फील्ड, कौन सी एक्सटर्नल इलेक्ट्रिक फील्ड, यदि इसको हम छोड़ दें एक बार, मान लें कि हमारे पास ओनली एयर या वैक्यूम है, तो एक्सटर्नल इलेक्ट्रिक फील्ड जिसको मैं मान लो ई नॉट लिख दूं, क्या लिख दूं, ई नॉट या ई एक्सटर्नल लिख देते हैं। ई एक्सटर्नल, ई एक्सटर्नल हमने लिया है तो उसको ई एक्सटर्नल इक्वल्स टू कितना हो जाएगा, सिग्मा अपॉन एप्सिलॉन नॉट। ठीक है, होता तो कितना है इनफाइनाइट शीट के लिए ई इक्वल्स टू होता है sigma upon two epsilon naught, लेकिन प्लस के कारण ये होगी और माइनस के कारण भी इतना ही होगा, तो दोनों की डायरेक्शन ए होने के कारण टोटल ऐड करेंगे तो sigma upon two epsilon naught plus sigma upon two epsilon naught कितना हो जाएगा, सिग्मा अपॉन एप्सिलॉन नॉट। ये तो आ गया इस एक्सटर्नल इलेक्ट्रिक फील्ड की वैल्यू। ठीक है, लेकिन देखिए यहाँ पर ये जो स्लैब है इसके ऊपर नेगेटिव, यहाँ पॉजिटिव, तो इसके कारण भी क्या होगा, इलेक्ट्रिक फील्ड होगा। क्या होगा, इलेक्ट्रिक फील्ड। ठीक है, तो इलेक्ट्रिक फील्ड आएगा तो जो डेंसिटी है वो इसके इक्वल तो नहीं हो सकती, यदि इसके इक्वल हो जाएगी तब तो आपका क्या आ जाएगा, वैक्यूम या एयर हो जाएगा। यहाँ पर जो मटेरियल है उसकी कुछ ना कुछ तो प्रॉपर्टी होगी, क्या होगी, प्रॉपर्टी होगी। ये इंड्यूस्ड हुआ है, लेकिन इसके कारण जो इंड्यूस्ड होगा, जो डेंसिटी आएगी वो इन दोनों के इक्वल नहीं हो सकती। तो मान लिया यहाँ पर है सिग्मा आई, ये इंड्यूस्ड हुआ है, इसके ऊपर क्या है, सिग्मा आई, यही है, ये माइनस में है और ये किसमें है, प्लस। क्या होता है एक्चुअल में, देखिए जो Dielectric होता है उसमें इनिशियल केस में कुछ ऐसी कंडीशन होती है, पीछे भी बताया था। ठीक है, जब कोई एक्सटर्नल इलेक्ट्रिक फील्ड हम नहीं रखते, लेकिन जैसे ही एक्सटर्नल इलेक्ट्रिक फील्ड में रखेंगे तो ये जो कंडीशन है वो इस टाइप से हो जाती है। क्या हो जाती है, कुछ इस टाइप से, यानी कि जो Dielectric मटेरियल है वो पोलराइजेशन हो जाता है उसका, क्या हो जाता है, पोलराइजेशन हो जाता है। तो यहाँ पर पोलराइजेशन होते ही यहाँ पर तो आ गया नेगेटिव और यहाँ पर आ गए पॉजिटिव चार्ज। ठीक है, तो यहाँ पर इधर तो नेगेटिव आ जाएगा और इधर क्या आ जाएगा, पॉजिटिव। क्यों? क्योंकि जैसे इलेक्ट्रिक फील्ड हम अप्लाई करेंगे तो इसके अंदर जो पॉजिटिव और नेगेटिव थे तो पॉजिटिव इलेक्ट्रिक फील्ड की ओर जाएंगे और नेगेटिव उसके ऑपोजिट आ जाते हैं। ठीक है, ये चीज अच्छे से समझने के लिए लास्ट लेक्चर में आप देख सकते हैं कंप्लीट उसको। तो यहाँ पर पोलराइजेशन हो जाएगा, क्या हो जाएगा, पोलराइजेशन। तो इस वाली जगह पे नेगेटिव और इधर क्या आ जाएगा, पॉजिटिव। तो यहाँ डेंसिटी आ जाएगी, सिग्मा इंड्यूस्ड हुआ है, ये क्या हुआ है, इंड्यूस्ड हो गया। तो यानी कि हम कह सकते हैं कि यहाँ पर इंड्यूस्ड चार्ज क्या हो जाएगा, चार्ज इंड्यूस्ड, इंड्यूस्ड हो जाएगा। ठीक है, इस स्लैब के ऊपर कौन से पे, Dielectric, ये क्या है, Dielectric मटेरियल की कोई स्लैब है।
किसकी है? Dielectric मटेरियल, ठीक है। अब Dielectric मटेरियल क्या होता है वो भी बताया था आपको कि dielectric material as a insulator की तरह बिहेव्स करता है, इंसुलेटर नहीं होता। जैसे एग्जाम्पल में ग्लास है, माइका है, ये सभी क्या कहलाते हैं? Dielectric मटेरियल कहलाते हैं, ठीक है। तो अब क्या होगा, यहाँ पर ये तो एक्सटर्नल फील्ड है, यहाँ पर पॉजिटिव, यहाँ पर नेगेटिव, तो इसके कारण भी एक इलेक्ट्रिक फील्ड इंड्यूस्ड हो जाएगा। क्या हो जाएगा? इलेक्ट्रिक फील्ड, ठीक है। जिसकी डायरेक्शन यहाँ पर देखिए, इसकी जो एक्सटर्नल की डायरेक्शन है वो पॉजिटिव से नेगेटिव इधर हो गई, और इसके अंदर जो इंड्यूस्ड होगा उसकी डायरेक्शन क्या होगी? पॉजिटिव से नेगेटिव, यानी कि इधर हो जाएगा, जिसको हम क्या लिख सकते हैं? ई इंड्यूस्ड, इंड्यूस्ड तो हुई यहाँ पर, ठीक है। तो ये ई इंड्यूस्ड हो गया, ये एक्सटर्नल फील्ड हमने अप्लाई किया। तो अब देखिए दोनों की डायरेक्शन क्या है? ऑपोजिट है भाई, एक्सटर्नल फील्ड की डायरेक्शन ये है और इंड्यूस्ड की इधर है। तो नेट कितना होगा, इसकी बात हम करें तो नेट, इस सिस्टम का नेट इलेक्ट्रिक फील्ड कितना हो जाएगा? ई नेट इक्वल्स टू कितना आ जाएगा? ई नेट इक्वल्स टू आ जाएगा E external, E external minus E induced, यही होगा, ठीक है। अच्छा, एक चीज और ध्यान रखना इसमें कि ई एक्सटर्नल की वैल्यू हमेशा किससे ज्यादा होगी? जो इंड्यूस्ड हुआ है उससे ज्यादा होगी, ठीक है। तो ई नेट इक्वल्स टू कितना होगा? E external minus E induced, ठीक है। अब ई एक्सटर्नल की वैल्यू कितनी आई है? ई एक्सटर्नल की वैल्यू है हमारे पास सिग्मा अपॉन एप्सिलॉन not. तो ई इंड्यूस्ड कितना होगा? तो ई इंड्यूस्ड के लिए सिग्मा की जगह क्या यूज करेंगे? सिग्मा ही यूज करेंगे। तो कितना आ जाएगा? Sigma I upon epsilon naught, ये आ जाएगा। यहां तक क्लियर। अब जो Dielectric, ये तो Dielectric की बात हो गई। अब उसके बाद में आया Dielectric constant. क्या आया? Dielectric constant, ठीक है। तो देखिए Dielectric constant को कैसे डिफाइन किया गया, इसके लिए हम अलग से बात करें। मान लो ये एक कंडक्टर है, ये एक कंडक्टर है और इसके ऊपर हमने एक एक्सटर्नल इलेक्ट्रिक फील्ड अप्लाई कर दिया। क्या कर दिया? एक्सटर्नल इलेक्ट्रिक फील्ड अप्लाई कर दिया। तो हमने पढ़ा था कि कंडक्टर के अंदर जो इलेक्ट्रिक फील्ड होता है वो कितना होता है? जीरो होता है। कब? जैसे ही हम एक्सटर्नल इलेक्ट्रिक फील्ड अप्लाई करेंगे तो इसके अंदर इलेक्ट्रिक फील्ड कितना हो गया? जीरो हो गया, ठीक है। ये कैसे हुआ? यहां पर इस केस में हमारे पास वैक्यूम या कंडक्टर की हम बात करें तो यहां पर एक्सटर्नल फील्ड की डायरेक्शन तो ये आ गई, किसकी? एक्सटर्नल की। तो इसमें कुछ ना कुछ तो इंड्यूस्ड हुआ है। क्या हुआ है? इंड्यूस्ड, ठीक है। तो यहां पर नेगेटिव, यहां पर पॉजिटिव चलेंगे, ऐसे चलेंगे, ठीक है। तो यहां पर क्या होगा कि इसके अंदर ई इंड्यूस्ड होगा, इसकी तरह ही कंडक्टर में भी होगा। लेकिन जो इस केस में ई एक्सटर्नल की वैल्यू किसके इक्वल हो जाएगी, ई इंड्यूस्ड के इक्वल हो जाएगी। तभी क्या आएगा, ई नेट कितना हो जाएगा, E external minus E induced, और ये कितना हो जाएगा, जीरो। तभी तो जीरो होता है कि कंडक्टर के अंदर इलेक्ट्रिक फील्ड कितना होता है, जीरो। क्यों? क्योंकि जितना इलेक्ट्रिक फील्ड हम अप्लाई करते हैं उतना ही उसके अंदर क्या हो जाता है, इंड्यूस्ड हो जाता है, जिसके कारण ई नेट कितना बचता है, जीरो। लेकिन यहां पर ऐसा नहीं है, यहां पर जीरो नहीं हुआ, ई नेट किसके इक्वल नहीं हुआ, जीरो के इक्वल नहीं हुआ, यानी कि कुछ कम हो गया। क्या हो गया, कम हो गया, लेकिन जीरो नहीं हुआ। तो Dielectric मटेरियल जो है वो क्या है, Dielectric मटेरियल वो है जो, या हम कहें Dielectric constant वो है जो इलेक्ट्रिक फील्ड की वैल्यू को कम कर देता है, जीरो नहीं करता, लेकिन जो एक्सटर्नल हमने लगाया है उसकी वैल्यू को कम कर देगा, यानी कि E external minus E induced. पहले इसको हम निकाल लें तो कितना था, ई एक्सटर्नल, जैसे हमने इसको रखा तो यहाँ पर इंड्यूस्ड हुआ, तो यहाँ पर ई नेट कितना आ गया, E external minus E induced के इक्वल। तो यानी कि डायलेक्ट इसका कुछ ना कुछ कांस्टेंट है इस मटेरियल का, जिसको Dielectric मटेरियल हम कहें, इसकी कुछ ना कुछ प्रॉपर्टी ऐसी है जो इसकी एक्सटर्नल जो इलेक्ट्रिक फील्ड है उसको क्या कर देगा, कम कर देता है। जैसे मान लो मैंने यहां पर 10 न्यूटन पर कूलाम का इलेक्ट्रिक एक्सटर्नल फील्ड अप्लाई कर दिया, क्या कर दिया, 10 न्यूटन पर कूलाम का अप्लाई कर दिया, ठीक है। और जैसे ये मटेरियल हमने रखा तो हमारे को मिला जैसे 2, कितना मिला, 2 न्यूटन पर कूलाम, यानी कि हमने अप्लाई कितना किया, 10 न्यूटन पर कूलाम, और हमारे पास बचा कितना, 2 न्यूटन पर कूलाम, यानी कि कितना कम हो गया, यानी कि 10 में यदि मैं 5 का भाग दूं तभी तो 2 आएगा, ठीक है। तो यानी कि इस मटेरियल का जो कांस्टेंट है वो कितना है, 5, उसी को डिफाइन किया गया है Dielectric constant. तो यानी कि इसको ऐसा लिखा जा सकता है, Dielectric constant जो होगा जिसको के के द्वारा, किसके द्वारा, के के द्वारा रिप्रेजेंट करते हैं, Dielectric constant. क्या है, Dielectric constant. और ये वही है जो हमने पीछे पढ़ा था अपसाइलन आर, ठीक है, क्या पढ़ा था, अपसाइलन आर, उसको अपसाइलन आर से या के से हम रिप्रेजेंट करते थे। तो यही Dielectric constant है। तो Dielectric constant क्या होता है कि जो एक्सटर्नल इलेक्ट्रिक फील्ड की वैल्यू को कम कर दे, कितना टाइम्स, के टाइम्स कम कर दे। तो यहां पर ई नेट जो बचेगा वो जो एक्सटर्नल है उसका कितना टाइम्स, वन अपॉन के टाइम्स, यानी कि इसको लिखा जा सकता है ई नेट इक्वल टू कितना आ जाएगा, E external, E external upon K.
तो ये Dielectric constant डिफाइन किया गया, ठीक है, कि जो एक्सटर्नल फील्ड की वैल्यू, जैसे हमने कहा कि हमने 10 न्यूटन लगाया और हमें मिला कितना, 2 न्यूटन पर कूलम। हमने लगाया दो सौ दस न्यूटन पर कूलम और हमें मिला 2 न्यूटन पर कूलम। तो Dielectric constant कितना हो गया, Dielectric constant कितना होगा, 5 होगा। तभी तो हमें क्या मिलेगा, 2 के इक्वल, 10 में 5 का भाग देंगे तभी क्या मिलेगा, 2 के इक्वल। तो इस प्रकार से डिफाइन किया गया कि जो एक्सटर्नल फील्ड है उसकी वैल्यू जितनी गुना कम कर रहा है उसी को डिफाइन किया गया है, यानी कि ये इसकी एक प्रॉपर्टी को बता रहा है, ठीक है, पावर क्षमता को बता रहा है कि ये एक्सटर्नल इलेक्ट्रिक फील्ड को कितना कम कर सकता है, ठीक है, उसी को डिफाइन किया गया है Dielectric constant, ठीक है। तो जो Dielectric constant होता है वो उस मटेरियल का होता है जो हमने यहाँ पर लिया है, ठीक है, इस मटेरियल का है, इस मटेरियल का Dielectric constant है के। तो यहाँ पर अब ये वैल्यू यहाँ पुट कर दूं, E net equals to E external upon K, तो ये आ जाएगा आपका E external upon K equals to E external minus, sorry सही लिख देता हूँ उसको, E external minus E induced, ठीक है। अब देखिए वैल्यू, अब वैल्यू हम पुट करें तो क्या रिलेशन हमें देखने को मिलने वाला है, तो हमें रिलेशन देखने को मिलेगा ई एक्सटर्नल की value sigma upon epsilon naught और ई इन की वैल्यू सिग्मा आई, यानी कि sigma induced upon epsilon naught. तो वैल्यू पुट कर रहा हूं, इसकी वैल्यू है sigma upon epsilon naught into K equals to कितना हो जाएगा, sigma upon epsilon naught minus sigma I upon epsilon naught, ठीक है। तो यहां से देखिए क्या कैंसिल हो रहा है आपका, एप्सिलॉन नॉट कैंसिल हो जाएगा, तो ये बच जाएगा sigma upon K equals to sigma minus sigma I, ठीक है। नॉर्मली हमें जो भी मटेरियल दिया जाएगा, Dielectric मटेरियल दिया जाएगा, उसका जो Dielectric constant होता है, ठीक है, उसकी वैल्यू हमें गिवन रहती है, तो घबराने की कोई बात नहीं है। लेकिन होता क्या है उसके बारे में यहाँ पर हम डिस्कशन कर रहे हैं, ठीक है। जैसे कोई भी हो, वाटर है, वाटर के लिए 81 होता है Dielectric constant, के की जो वैल्यू होती है वो वाटर के लिए कितनी होती है, 81। तो ये वैल्यू हमें गिवन होती है, इसमें घबराने की कोई बात नहीं है। लेकिन Dielectric constant है क्या उसके बारे में हम यहाँ पर डिस्कशन कर रहे हैं, तो वो हमें पता होना चाहिए। तो यहाँ से sigma upon K equal to है सिग्मा माइनस सिग्मा आई, ठीक है। अब इसको इधर ले आए तो ये फॉर्मूला क्या बन जाएगा, ये फॉर्मूला आएगा आगे। हमें मान लो कि जो इंड्यूस्ड हुआ है सिग्मा आई वो कितना है वो हमसे पूछ ले, या चार्ज पूछ ले कि कितना चार्ज इसमें इंड्यूस्ड हुआ, उसकी हम यहाँ पर बात करें तो यहाँ से आएगा सिग्मा अपॉन के, इसको इधर ले आऊं तो minus sigma equals to minus sigma I, ठीक है। माइनस कॉमन ले ले तो ये आएगा minus sigma upon K equals to sigma I. इन दोनों में क्या कॉमन आ रहा है, सिग्मा कॉमन आ रहा है, तो सिग्मा कॉमन ले लेंगे, ठीक है। सिग्मा क्या है, सरफेस चार्ज डेंसिटी जो प्लेट हमें दी गई है। तो ये आ जाएगा सिग्मा कॉमन आ गया, one minus one upon K equals to sigma I. तो ये फॉर्मूला आ गया। अब हमें पता है क्या कि सिग्मा इक्वल्स टू क्या होता है, क्यू अपॉन ए। क्या होता है, क्यू अपॉन ए। तो यहाँ पर क्यू अपॉन ए रख दूं और यहाँ क्यू आई अपॉन ए रख दें, ठीक है। जो मटेरियल लिया उसका एरिया और जो प्लेट है, ठीक है, उसका एरिया सेम हो तो हम इसको सोल्व करके किसकी वैल्यू निकाल सकते हैं, चार्ज की वैल्यू भी निकाल सकते हैं। किसकी वैल्यू निकाली जा सकती है, चार्ज की वैल्यू भी यहाँ पर निकाल सकते हैं। तो ये रिलेशन आता है, ठीक है। तो इसमें घबराने की आवश्यकता नहीं है, बिल्कुल सिंपल सा हमें ये पता होना चाहिए कि Dielectric जो मटेरियल हम यूज कर रहे हैं उसका इंपॉर्टेंस क्या है, कैसे वो बिहेव्स करता है। तो यहाँ पर जो प्लेट थी उसमें जैसे Dielectric मीडियम ठूस ठूस करके भरा हुआ है, तो क्या होगा, जैसे ही एक्सटर्नल इलेक्ट्रिक फील्ड यहाँ पर हमने लगा दिया, यहाँ क्या लगा दिया, एक्सटर्नल इलेक्ट्रिक फील्ड हमने ये लगा दिया, ठीक है। ये एक्सटर्नल इलेक्ट्रिक फील्ड लगाया, एक्सटर्नल इलेक्ट्रिक फील्ड जिसकी डायरेक्शन ये है। तो ये जो आपका मटेरियल है Dielectric मटेरियल, इसमें क्या होगा, चार्ज इंड्यूस्ड हो जाएगा। क्या हो जाएगा, चार्ज इंड्यूस्ड हो जाएगा। तो यहाँ पर इधर तो नेगेटिव आ जाएगा, इधर क्या आ जाएगा, पॉजिटिव आ जाएगा, जिसके कारण, क्यों, क्योंकि इसका पोलराइजेशन होता है। क्या होता है, पोलराइजेशन। और पोलराइजेशन होने के कारण यहाँ पर चार्ज इंड्यूस्ड होता है, जिसके कारण इलेक्ट्रिक फील्ड इंड्यूस्ड हो जाती है, ठीक है। और वो इलेक्ट्रिक फील्ड जो होगी वो एक्सटर्नल इलेक्ट्रिक फील्ड के ऑपोजिट डायरेक्शन में होगी। कौन सी डायरेक्शन में, ऑपोजिट डायरेक्शन में, जो कि इसको, इस एक्सटर्नल इलेक्ट्रिक फील्ड की वैल्यू को कम करना चाहेगी और कम करेगी। तो अब नेट हम निकालें, क्या निकालें, नेट निकालें, तो ई नेट, वही चीज़ है, दोबारा रिपीट कर रहा हूं मैं। तो ई नेट कितना आ जाएगा, E external minus E induced हो जाएगा, क्योंकि इसकी इंड्यूस्ड है उसकी डायरेक्शन ये है और एक्सटर्नल की डायरेक्शन ये है, एक दूसरे की ऑपोजिट है और दोनों वेक्टर क्वांटिटी है। तो रिजल्ट निकालेंगे तो ये रिजल्ट हमें देखने को मिलेगा। तो यानी कि जो मटेरियल है उसकी कुछ ना कुछ प्रॉपर्टी है, कुछ ना कुछ ऐसी वैल्यू है जो इसकी एक्सटर्नल इलेक्ट्रिक फील्ड को क्या कम कर रहा है, डिक्रीज कर रहा है, उसी को डिफाइन किया गया है Dielectric constant. क्या डिफाइन किया गया है, Dielectric constant, जिसको हम क्या लिखते हैं, के, या उसी को हमने पीछे पढ़ा था अपसाइलन आर. यानी कि जो एक्सटर्नल इलेक्ट्रिक फील्ड है, ई नेट जो बचेगा, ई नेट जो बचेगा वो इनिशियल जो हमने अप्लाई की, हमने ई एक्सटर्नल अप्लाई की, इसका कितना टाइम्स, वन अपॉन के टाइम्स, यानी कि इतने टाइम्स जो उसका कांस्टेंट होगा उतनी कम हो जाएगी, ठीक है। कितना कम हो जाएगी, जैसे मान लो ई एक्सटर्नल हमने अप्लाई किया पंद्रह न्यूटन पर कूलम और हमने कहा कि ये मटेरियल है, हमने इतना अप्लाई किया और हमें जो मिला ई नेट वो हमें मिला तीन न्यूटन पर कूलम। कितना मिला, तीन न्यूटन पर कूलम्ब। तो बताइए इस मटेरियल का Dielectric constant कितना है। तो Dielectric constant निकालने के लिए हम क्या करेंगे, ई नेट ये है, एक्सटर्नल ये है, तो इसमें कितने का भाग दें कि तीन आ जाए हमारे पास, तो कितने का भाग दें, पांच का भाग देंगे। तो के की वैल्यू कितनी आ गई, फाइव, यानी कि इसका Dielectric constant कितना है, फाइव। तो Dielectric constant क्या है कि जो एक्सटर्नल इलेक्ट्रिक फील्ड हम अप्लाई कर रहे हैं उसकी वैल्यू उतनी टाइम्स कम कर दे और उसमें रिलेशन हमारे पास फाइनली ये आ जाएगा। ठीक है, तो यहां से हम इसको क्या लिख सकते हैं, दोबारा इसी को रिपीट करें ताकि अच्छे से क्लियर हो जाए। तो इसको लिखा जा सकता है ई नेट इक्वल्स टू क्या आ जाएगा, E external upon K, upon K. ठीक है, अब ये वैल्यू यहां पुट कर दें, सॉल्व करेंगे तो ये रिजल्ट हमें देखने को मिलेगा। ठीक है, तो ये आज का हमारा लेक्चर था जिसमें Dielectric in a capacitor के बारे में हमने पढ़ा। अब Dielectric का इंपॉर्टेंस क्या, इंपॉर्टेंस ये हो गया। अब, अब ये दोनों प्लेटें एक दूसरे के पास नहीं आएंगी, यानी कि इनको पकड़ने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि इनको एक बीच में सपोर्ट मिल गया। क्या मिल गया, Dielectric का सपोर्ट मिल गया। ठीक है, अब इस Dielectric का सपोर्ट मिल गया तो ना तो हमें कसने की यानी कि टाइट करके रखने की आवश्यकता, ना ही इसको पकड़ करके रखने की रिक्वायरमेंट है, आवश्यकता है। जो हम वैक्यूम में बता रहे थे ऐसा करने का हमें इंपॉर्टेंस है। तो यहाँ पर Dielectric का ये इंपॉर्टेंस है कि जो प्लेट थी वो एक दूसरे को टच नहीं करेंगी। ठीक है, और अब आगे हम क्या करेंगे, इसका इंपॉर्टेंस क्या है कि इसका जो कैपेसिटेंस है वो इंक्रीज होगा या डिक्रीज होगा। ठीक है, इलेक्ट्रिक फील्ड इंक्रीज हो रहा, इंक्रीज होगा या डिक्रीज होगा। तो यहाँ पर हमने देखा इलेक्ट्रिक फील्ड तो डिक्रीज होगा, लेकिन उसका जो कैपेसिटेंस है वो इंक्रीज होगा या डिक्रीज होगा, या एनर्जी ज़्यादा स्टोर कर सकते हैं या कम होगी, वो हम अगले लेक्चर में कंप्लीट करेंगे। तो ये हमारा आज का टॉपिक जिसमें Dielectric in a capacitor के बारे में हमने डिस्कशन किया।